राज्य में जलयुक्त शिविर अभियान का दूसरा चरण लागू हो गया है। जिला प्रशासन ने इसमें भाग लेने के लिए गैर सरकारी संगठनों, एनजीओ और स्वयंसेवी संस्थानों को आमंत्रित किया है। जिले के जिन संगठनों को इसमें शामिल होना है, उन्हें जिला प्रशासन से संपर्क करने का आह्वान जिलाधिकारी डॉक्टर विपिन इटनकर द्वारा किया गया है। किसानों के लिए जलयुक्त शिविर चरण दो योजना फिर से शुरू की गई है। भूजल स्तर को ऊपर उठाने के लिए जल संरक्षण के क्षेत्र में राज्य के काम के लिए महाराष्ट्र को हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा सम्मानित भी किया गया है। इसलिए कम वर्षों वाले जलयुक्त शिविर दो में इस योजना को प्रभावी ढंग से लागू करने का निर्णय लिया गया है। ये योजना nagpur जिले के डेढ़ सौ गाँव में लागू की जाएगी। जिलाधिकारी ने गैर सरकारी संगठनों से कलेक्टर कार्यालय में व्यक्तिगत रूप से या ईमेल पर संपर्क करने की अपील की है। सोमवार को हुई बैठक में जिलाधिकारी ने जिले के सभी तालाबों की गहरीकरण, नालों के चौड़ीकरण और गहरीकरण बांध के निर्माण के कार्य में तेजी लाने को कहा है। उन्होंने आदेश दिया है कि जिला परिषद व अन्य एजेंसियां अपनी काम युद्ध स्तर पर पूरा करें। इन कार्यों के लिए विभिन्न संस्थाओं और सामाजिक उत्तरदायित्व निधि सीएसआर प्राप्त हो रही है। इन कार्यों में गैर सरकारी संगठनों को अधिक से अधिक संख्या में शामिल किया जाए। इस अवसर पर जिला परिषद की मुख्य कार्यपालन अधिकारी सौम्या शर्मा, अपर जिला अधीश आशा पठान और मुख्य कार्यपालन अधिकारी वर्षा गौरकर, जिले के तहसीलदार एवं संबंधित विभाग प्रमुख उपस्थित रहे। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।